दोस्तों नमस्कार, उम्मीद करता हूँ आप अपने एग्जाम की तैयारी बहुत ही डेडिकेशन से कर रहे होंगे। दोस्तों आज का जो वीडियो है ये टोटली आपकी सिलेक्शन को आगे बढ़ाने वाला है, क्योंकि स्टूडेंट लाइफ में जैसे जैसे हम आगे बढ़ने लगते हैं तो हमारी सिलेक्शन के जो कुछ ब्रेकर्स हैं, कुछ बैरियर्स हैं, उनको तोड़ना पड़ता है और उनको तोड़े बिना आप अपनी सिलेक्शन की तरफ नहीं बढ़ सकते। एक व्यक्ति था, परमात्मा से हमेशा प्रेयर करता था कि हे परमात्मा, मुझे कभी भी चैलेंजेस मत देना, मुझे कभी भी प्रॉब्लम्स मत देना, मुझे हमेशा लाइफ में आगे बढ़ाना, जैसे कि हम नॉर्मली अपने लाइफ में परमात्मा से मांगते हैं। एक व्यक्ति था दूसरा, वो परमात्मा से माँगता था, परमात्मा चाहे कितने भी कष्ट देना, चाहे कितनी भी प्रॉब्लम्स देना, लेकिन मुझे उन कष्टों को सहने की शक्ति देना, मुझे आगे बढ़ने की हिम्मत देना। और वो माँगता था परमात्मा से कि हे परमात्मा, कभी भी मेरा हौसला टूटना नहीं चाहिए। तो इस तरह की अगर हम सोच से आगे बढ़ेंगे तो लाइफ में बैरियर्स तो आएँगे, ब्रेकर्स तो आएँगे आपकी सिलेक्शन को रोकने के लिए, लेकिन उसको ओवरकम करके आप आगे कैसे बढ़ेंगे, इस विषय पे आज हम बात करने वाले हैं। दोस्तों मेरा नाम Dev Aneja है, आज की इस वीडियो में मैं आपका दोबारा से स्वागत करता हूँ। दोस्तों अगर हम बात करें कि ब्रेकर्स है कौन से, सपोज करिए आप शॉर्ट हैंड की फील्ड में हैं और आप तैयारी कर रहे हैं दिल्ली हाई कोर्ट की, एचएसएससी की या किसी अदर हाई कोर्ट की, या फिर यूँ कहें कि किसी भी डिपार्टमेंट की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, तो आपको क्या पता है कि आपकी आपके जो सिलेक्शन है उसके बीच में जो बैरियर्स हैं वो कौन-कौन से है, उसके ऊपर थोड़ी सी हम चर्चा करेंगे। क्योंकि अगर आप अपनी फील्ड में एक्सपर्ट नहीं होंगे, आपको नॉलेज नहीं होंगे, जैसे मान लो आप गाड़ी चलाते हैं तो जो कुशल ड्राइवर होता है वो स्पीड ब्रेकर से जब गाड़ी निकालता है तो बड़ा आराम से इस तरह से साइड से करके और फिर उसको वापस घुमा के, और ब्रेकर का पता भी नहीं चलता। लेकिन कोई अनजान व्यक्ति हो जिसको नॉलेज ना हो तो वो कैसे निकालेगा, वो सीधा ही निकाल देगा। फिर गाड़ी जब लगती है फिर उसको पता लगता है कि ओहो ये क्या हुआ। तो इस तरह से लाइफ के चैलेंजेस हैं। सबसे पहला जो लाइफ का बैरियर है, अगर हम शॉर्ट हैंड की फील्ड में हैं या अन्य किसी भी फील्ड में हैं, अगर हम रिपीट कर रहे हैं अपनी गलतियों को, क्योंकि मान लीजिए कि आज आप क्लास में पढ़े ऑफलाइन या ऑनलाइन, आपको कोई वर्ड समझ में आया, आपको उसकी वोकैब समझ में आई, इसका मीनिंग समझ में आया, और चार दिन बाद फिर आपने ट्रांसक्रिप्शन की, फिर आपने उसमें गलती कर दी, तो ये जो रिपीटिशन है ना, हम अपनी गलतियों को सुधार नहीं पा रहे हैं। हम डेली प्रैक्टिस कर रहे हैं, डेली मेहनत कर रहे हैं, डेली हमें लगता है कि हम सारा दिन लगे रहते हैं, लेकिन जब वो रिपीटिशन हो रहा है ना गलतियों का, वो आपको बहुत पीछे लेके जा रहा है। तो रिपीटिशन को ठीक कैसे करना है कि सपोज करो कि आप शॉर्ट हैंड की फील्ड में हैं, जो गलती आज हुई है उसको कहीं ना कहीं एक स्पेसिफिक रजिस्टर पे नोट डाउन करें। हम क्या करते हैं कि हम शॉर्ट हैंड की नोटबुक पे ही कहीं भी लिख दिया, पीछे लास्ट पेज पे लिख दिया, जैसे ही कॉपी भरती है तो वो कॉपी साइड पे हो जाती है। लेकिन आपको क्या करना है कि एक स्पेसिफिक, एक डेडिकेटेड रजिस्टर लगाइए कोई इस तरह का जो हमेशा आपकी गलतियों को आपको याद करवाता रहे। टाइम टू टाइम आप उनको रिपीट कर सकते हैं कि ये गलतियां हुई थी, वीकेंड पे दस दिन बाद आप सारी जो गलतियां हैं उनको आप चेक करके वापसी ठीक कर सकते हैं। तो रिपीटिशन जो है गलतियों का वो आपको जज करके उनको ठीक करना पड़ेगा। दूसरी चीज है, अभी एक वीडियो पे एक कमेंट आया था एक स्टूडेंट का कि वो एचएसएससी की तैयारी कर रहा है और कॉन्फिडेंस नहीं आ पा रहा, 85 वर्ड्स पर मिनट पे भी कॉन्फिडेंस नहीं आ पा रहा है। तो सबसे पहले तो मैं बहुत सारे ग्रुप जब देखता हूं शॉर्ट हैंड के, वहां पे स्टूडेंट्स क्या करते हैं, उनका बस एक ही सवाल होता है, this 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 outline please. एक ही स्लोगन बना रखा है उन्होंने, पचास सौ वर्ड लिखने के बाद आउटलाइन प्लीज। मैं ये नहीं कह रहा कि ये गलत है, ये बिल्कुल लर्निंग स्टेज की बातें हैं। जब आप पिटमैन कर चुके हैं तो आप एक काम करिए, अगर आपको 20 वर्ड नहीं आ रहे, आप जिस भी ग्रुप में भेज, भेजना चाहते हैं भेजिए, जिससे पूछना चाहते हैं पूछिए, लेकिन उन 20 वर्ड की आउटलाइन, 20 वर्ड की आउटलाइन पहले खुद से बनाइए। जब आप उसको बना लेंगे फिर आप कहीं भेज के उसको पूछिए क्या ये आउटलाइन सही है। अगर आपको ये लगता है कि इसमें से दो चार गलत होती हैं, कोई बात नहीं, लेकिन आप उनको बना के भेजिए, फिर सजेशन मांगिए जिससे मांगना। इससे क्या है, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। आप डिपेंड रहते हैं सीनियर्स पे या आप किसी टीचर पे कि वो सभी आउटलाइंस आपको बना के दे, तो इससे आपका कॉन्फिडेंस कभी नहीं बढ़ पाएगा। और आप जब हम देखते हैं कि कोई बड़ी वैकेंसी आती है ज्यादा उसकी स्पीड की, तब हम क्या करते हैं, हम फॉर्म ही नहीं भरते। जब हम देखते हैं दो चार वैकेंसीज हैं तो हम फॉर्म ही नहीं भरते हैं। तो इससे आ, आपका कॉन्फिडेंस कब बढ़ेगा? अगर आप अपनी तैयारी में, प्रैक्टिस में आप एग्जाम को बार-बार नहीं देंगे तो आपका कॉन्फिडेंस कैसे बढ़ेगा? जब आउटलाइन आपको बनानी ही है, आप ही को बनानी है, बाद में कौन बनाएगा? तो जब आप ही को बनानी तो पहले उसको बना के फिर किसी के सामने रखिए, फिर आप सजेशन मांगिए कि इससे भी एडवांस आउटलाइन कोई हो सकती है या ये आउटलाइन सही है या इसमें से कुछ गलतियां हैं। इससे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ने वाला है। उसके बाद बात करें मोटिवेशन, हम सारा दिन मोटिवेशनल वीडियो देखते हैं फिर भी हमारा मोटिवेशन डाउन है। मोटिवेशन की नीड नहीं है, आप समझने की कोशिश करिए। क्लैरिटी नहीं है कि आपको आपकी जो फील्ड है उसके प्रति आप क्लियर नहीं है। आपको लगता तो है कि हाँ मैं तो बहुत मेहनत करता हूं या करती हूं या मैं कर सकता हूं, लेकिन उसके लिए भी अगर आपको बार-बार मोटिवेशन की जरूरत पड़ रही है तो it means अभी आपका कंसेप्ट क्लियर नहीं है जिस भी फील्ड में आप हैं। अगर आप स्पेसिफिक शॉर्ट हैंड की फील्ड में है तो मैं उसी की बात कर रहा हूं। अगर आप अदर भी किसी फील्ड में हैं, अगर आप बार-बार आपको मोटिवेशन की नीड पड़ रही है, it means आप चेक करिए क्या आपको आपका कंसेप्ट क्लियर है, आपको लग रहा है कि जिस फील्ड में आप हैं वो फील्ड आपके लिए है, या आप वहां पे जॉब को अचीव कर लेंगे। तो आपको मोटिवेशन की ज़रूरत बार बार नहीं पड़नी चाहिए। मोटिवेशन क्या है कि थोड़े से की ज़रूरत कभी कभार पड़ती है। एक बहुत ही आ, मैंने थोड़े दिन पहले एक जोक सुना और उसमें बता रहे थे कि एक स्टूडेंट के बारे में कि वो सारा दिन मोटिवेशनल वीडियो देखता था और उसको एग्ज़ाम की तैयारी करने का मौका ही नहीं मिला। इसको क्या समझे कि हमारा ध्यान सिर्फ़ मोटिवेशन पे है, क्लैरिटी पे हमारा ध्यान उतना नहीं है। और बात करें गाइडेंस की, बहुत सारे स्टूडेंट गाइडेंस के अभाव में भी वंचित रह जाते हैं सिलेक्शन से, प्रयास करते हैं, वो मेहनत भी करते हैं, उनके अंदर कॉन्फिडेंस भी होता है और वो मोटिवेट भी रहते हैं, एक्साइटेड भी रहते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं गाइडेंस के अभाव में भी बहुत सारे स्टूडेंट बहुत बारी जॉब को पाने से रह जाते हैं। तो आप जहाँ से भी तैयारी कर रहे हैं तो चेक करते रहा करिए कि आपका ट्रैक सही है। अगर आपको लगता है कि कहीं आपके और साथी और अच्छी तैयारी करके आगे बढ़ पा रहे हैं तो आप उनसे सलाह मशवरा ज़रूर, क्योंकि आपका जो माहौल है वो आपको बताएगा कि आप कितने पानी में ठहरते हैं। सपोज़ करिए कई बार हम देखते हैं कि हमारी तो पचास गलतियाँ हैं और हमारे से ज़्यादा साठ पचपन हमारी क्लास में तो सबसे ज़्यादा गलतियाँ वाले बहुत सारे, मेरी तो सबसे कम गलतियाँ हैं। लेकिन जब आप किसी ऐसी उसमें जाओगे रंगत में जहाँ पे आपको लगेगा यार ये तो पाँच मिस्टेक कर रहा है, इसकी तो चार ही मिस्टेक आ रही, इसकी तो छह ही मिस्टेक आ रही, इसकी तो दस मिस्टेक आ रही, तब आपको लगेगा कि आप बहुत पीछे हैं। तो ऐसे माहौल में रहने का प्रयास करिए जहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट बहुत अच्छा कर रहे हैं। उसके बाद बात करें प्रायोरिटी मैनेजमेंट की। हमें लगता है कि हम सारा दिन तैयारी कर रहे हैं, हम खूब भाग दौड़ कर रहे हैं, सारा दिन प्रैक्टिस कर रहे हैं, आउटलाइन बना रहे हैं, सारा दिन उसको ट्रांसक्राइब कर रहे हैं। तो ऐसा तो नहीं कहीं हम जिस भी काम को कर रहे हैं अपनी स्टडी को, तो वहाँ पे कोई प्रायोरिटी मैनेज करनी हमारी रह रही है। कई बार मैं देखता हूँ स्टूडेंट ग्रेजुएशन कर रहे होते हैं और ग्रेजुएशन के साथ शॉर्ट हैंड करते हैं या फिर कभी कभी प्लस टू के साथ भी करते हैं, तो उसके बाद ग्रेजुएशन की फिर पोस्ट ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन करने लग जाते हैं। तो अगर हमारी प्रायोरिटी शॉर्ट हैंड नहीं है तो ये हमें कुछ भी नहीं देने वाली, क्योंकि हम टाइम को मैनेज करने में लगे रहते हैं, इस टाइम ये करेंगे उस टाइम वो करेंगे, लेकिन आप प्रायोरिटी को मैनेज नहीं कर पा रहे कि आपका कोई भी छोटा मोटा काम आया जो आपके बिना भी चल सकता था, आपने उसमें सारा समय दे दिया। इसका मतलब क्या है कि आपने शॉर्ट हैंड को प्रायोरिटी नहीं दी, आपने अदर प्रायोरिटीज रखी, इसीलिए रिज़ल्ट भी आपके कहीं और ही चले गए, आपको उसका पता नहीं लगता है। तो टाइम मैनेजमेंट क्या है, टोटली प्रायोरिटी मैनेजमेंट को ही आप टाइम मैनेजमेंट काउंट कर सकते हैं। तो अपने प्रायोरिटीज को मैनेज करिए और unnecessary use of social media, ये हमारी जो कंसंट्रेशन है इसको इतना बिगाड़ देंगे कि आप, क्योंकि बहुत सारी फ़ील्ड ऐसी है जहाँ पे आपको याद करके और जब एग्ज़ाम में अपीयर होते हैं तो आपको देख के दोबारा से अगर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है तो देख के याद आ जाएगा, लेकिन शॉर्ट हैंड में एक सेकंड का भी फ्लक्चुएशन माइंड का कंसंट्रेशन का कहीं गया तो आपका सारा एग्ज़ाम खत्म हो जाता है। तो आप चेक करिए कि आप सोशल मीडिया को यूज़ कर रहे हैं या सोशल मीडिया आपका यूज़ कर रहा है। इस चीज़ को चेक करने की स्टूडेंट लाइफ में बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। जब आप जॉब में आ जाएँगे फिर आप अपने टाइम को जैसे मर्ज़ी मैनेज करिए, आप अपने समय के हिसाब से, लेकिन अभी उतना ही इस्तेमाल करिए जितना स्टडी के लिए ज़रूरत है या थोड़े से समय में जो आपको एंटरटेनमेंट चाहिए उसके लिए।
और कई बारी शॉर्ट हैंड में मैं बहुत सारे जब चैनल्स पे जाके देखता हूँ तो अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशंस, जो एक्सपेक्टेशंस है वो रियलिटी के लेवल पे होनी चाहिए। अगर अनरियलिस्टिक होगी तो एक स्टूडेंट जितने टाइम में प्रयास मतलब चाह रहा है उस चीज को लेने का, अगर उसको नहीं मिलेगा तो उसका मोराल डाउन होगा। तो एक्सपेक्टेशन जो रखिए वो रियलिटी के बेस पे कि आप कितना काम करते हैं, कितनी मेहनत करते हैं, उसके हिसाब से ही आपको रिजल्ट मिलने वाले हैं। नहीं तो बहुत सारी जगह हम कई बार देखते हैं कि इस शॉर्टकट से आपको सफलता मिल जाएगी, इस शॉर्टकट से सफलता, तो सफलता का कोई भी शॉर्टकट नहीं होता है। आपको रियलिटी के लेवल पे जीवन को जीना होगा, तभी आप सिलेक्शन को पा सकेंगे। तो ये कुछ चैलेंजेस हैं जो हमारे बैरियर कहें, स्पीड ब्रेकर कहें, जो हमारे अचीवमेंट के, हमारे सिलेक्शन के आड़े आते हैं। अगर आप इनको दूर कर लेंगे, समझ लेंगे, तो डेफिनेटली आपका सिलेक्शन हो जाएगा। इसी उम्मीद के साथ मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।